Hello friends, welcome to film10ment. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टीवी शो lapataganj के कलाकारों के बारे में। बहुत ही कमाल के इस टीवी शो की खासियत थी इसकी साफ सुथरी कॉमेडी। ये सीरियल साल 2009 से साल 2015 के बीच दो सीजन में टेलीकास्ट हुआ था। अगर आप भी मेरी तरह चाहते हैं कि इस शो का तीसरा सीजन भी आए तो कमेंट बॉक्स में यस लिखकर हमें बताएं। तो चलिए जानते हैं कि इस शो के कलाकार अब कहां हैं और क्या कर रहे हैं। सबसे पहले बात rohitash gaud की, जिन्होंने lapataganj serial में मुकुंदी लाल का किरदार निभाया था। rohitash gaud इस समय bhabhi ji ghar par hain टीवी शो में काम कर रहे हैं और मनमोहन तिवारी बनकर लोगों को खूब हंसा रहे हैं। इसके बाद बारी आती है सुचेता खन्ना की, जिन्होंने lapataganj serial में इंदुमती यानी कि मुकुंदी लाल की पत्नी का रोल निभाया था। सुचेता खन्ना 2019 में एंड टीवी के शो मेरी हानिकारक बीवी में नजर आई थी। इसके बाद उन्हें किसी टीवी शो में देखा नहीं गया। चलिए अब बात करते हैं विनीत कुमार यानी कि कछुआ चाचा की, जिनके पास हर समस्या का समाधान हुआ करता था। तो कछुआ चाचा यानी कि विनीत कुमार आजकल फिल्मों में कैरेक्टर रोल प्ले कर रहे हैं। साल 2019 में nawazuddin siddiqui के साथ उनकी फिल्म एक आई थी जिसका नाम था रोम रोम में। इसके बाद बात करते हैं शुभांगी गोखले यानी कि मिश्री मौसी की। मिश्री मौसी का किरदार तो कोई भूल ही नहीं सकता। सर पर मटका रखे हुए उनकी कॉमिक टाइमिंग बेहद ही कमाल की थी। तो शुभांगी गोखले यानी कि मिश्री मौसी भी फिल्मों में यदा कदा नजर आ जाती हैं। साल 2018 में वो फिल्म दशहरा में नजर आई थी, जिसमें फिल्म के हीरो थे नील नितिन मुकेश। इसके बाद बात करते हैं अनूप उपाध्याय यानी कि छोटू मामा की। टीवी पर इस समय बहुत ही ज्यादा एक्टिव हैं और अभी तक तमाम तरह के टीवी शोज में नजर आ चुके हैं। पिछले दिनों वो सब टीवी के शो jija ji chhat par hain में काम कर रहे थे, तो bhabhi ji ghar par hain में वो डेविड मामा बनकर बीच-बीच में आते रहते हैं और हंसाते रहते हैं। इसके बाद बात करते हैं पतले दुबले कृष्णा भट्ट यानी कि elija telar की। कृष्णा भट्ट आजकल फिल्मों में एक्टिव हैं। कृष्णा भट्ट अभी पिछले दिनों mission mangal और हैक्ड फिल्मों में नजर आए थे और अभी उनकी एक मूवी रिलीज होनी है जिसका नाम है बैरी सुरतिया और ये एक हॉरर फिल्म होगी। अब बात करते हैं प्रीति अमीन की, जिन्होंने lapataganj serial में सुरीली का किरदार निभाया था। इनके बारे में ज्यादा जानकारी हमें नहीं मिल पाई है, लेकिन कुछ सूत्रों से ऐसा पता चला है कि इन्हें साउथ की फिल्म और टीवी इंडस्ट्री में एक्टिव देखा गया है। चलिए अब बात करते हैं सोमा राठौर की, जिन्होंने मिर्चा यानी कि सुत्तीलाल हलवाई की पत्नी का रोल निभाया था। तो सोमा राठौर टीवी पर कई सीरियल्स में मजेदार रोल करती हुई नजर आती रहती हैं। फिलहाल bhabhi ji ghar par hain में वो अंगूरी भाभी की मां का रोल अदा कर रही हैं और दूसरे कई शोज में भी नजर आ रही हैं। और अब बात करते हैं lapataganj सीरियल में हमसे किसी ने कहा ही नहीं कहकर बिचक जाने वाले राकेश श्रीवास्तव यानी कि लल्लन बाजपेयी की। तो राकेश श्रीवास्तव फिलहाल किसी भी टीवी शो में नजर नहीं आए हैं, लेकिन मुंबई में ही रहते हैं। लेकिन उनका लल्लन बाजपेयी का किरदार हम कभी भी भूल नहीं पाएंगे, जिसमें उन्होंने अपने बेहतरीन कॉमिक टाइमिंग से जान डाल दी थी। तो ये थी सीरियल lapataganj के कलाकारों के बारे में थोड़ी सी जानकारी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। हम इसी तरह के वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।